ये गाउं के तलाब में अज मचली पकड़ने वाले हैं देखिए जाल विचा दिये हैं और कुछ लोग घुसे हैं देखिए मैं जूम करके दिखा रही हूँ तो आज मचली निकालेंगे ये गाउं के हर घर में बटेगा सबसे सौसा रुपए चंदा लिए हैं तो साम को सभी के घर में मचली बनेगा और तलाब से बहुत सारी मचली निकालेंगे तो फिर आपको हम दिखाते हैं कर देखिए हैंच्द सब घूसे हुए हैं जाल फचादी हैं उसके प्रसी को खीच रहे हैं यौल हमारे बाड़ी के तरफ आई सब बहुत सारा मचली निकलने देखिए कैसे खीच रहे हैं जाल पसा के बिक्रे हुए है और सभी अपने रसी पकड़ करके दोनों तरफ लग बग सोला आजमी इधर अपने कवर करने हैं उसको तलाब को खीचने के लिए और मचली बहुत बड़ा बड़ा साइज का मचली मिलता है यहां पर मैं लास्टर मे पूरे गाओं में बटेगा और मचली पूरा गाओं में बटेगा अलग से दो भाग किया जाते हैं मारने वालों का भी कुछ रहता है उसको भी जते हैं अपने क्या बोलते हैं मजदूरी के हिसाब से 10-12 kg जो भी है और उसके बाद मचली का जो साइज है और काफी होना चाह में दोनों साइड लोग घुसे हो हैं और रसे से जाल को पकड़ के इस टैप का खीच रहे हैं लगभग लगभग दोनों साइड मिला के 15 आदमी हैं और बहुत महनत है बहुत पानी भी है अब देखते हैं लास्ट में कितना मचली निकल रहा है वैसे हमारे गाओं का मचली यहाँ सैड़र एक बार मारेंके तो मिनीमम कम से कम तो एक क्यूंट यह है देखते हैं आज किटना निकल रहा है तो ठीक है दोस्तों अब आपको बताते हैं दोनों साइट देखो कैसे महनत कर रहे हैं बहुत महनत कर रहे हैं पानी भी बहुत ज़्यादा है तो ठीक है देखते हैं कितना मच्री निकल रहे हैं फिर आपको बता रहे हैं निकले किसे कमुत है निकले के अे खिर आपको जूख पर रुका है मता है जों है आपको जब को कर रुका है आज हमारे गाउं में तलाब में मचली मार रहे हैं तो देखते हैं रोज तो खरीद खरीदे खाते थे मचली आज बीना खरीदे मिलेगा ये गाउं का सरवजनिक है किये हैं देखो कि यहाँपे बहुत सारे भीड है क्ऊशी मना रहा हैं लोग मचली खाने के लिए धी दिए और तलाब में मचली आद्व निकाल रहे हैं सारवाजनिक मचली निकालते हैं यहाँ पर और चंदा भी देना पड़ता है जितना जितना भी हिसाब से तो मैं दिखाता हूँ आपको मचली निकालते हुए देखो यह जाल इस साइड से खीज रहे हैं और वह बीच में एक भाईया है ट्यूब में बैठे हुए और इधर से भी साइड से खीज रहे हैं तो दिखाता हूँ आपको आगे का वीडियो कि यह देखो दोस्तों कैसे खीच रहे हैं यहाँ पर और जाल्स दोनों तरफ से लगे हुए हैं लोग और मैं आगे का वीडियो तोड़ा किसी कारण परस नहीं बना पा रहा हूं लेकिन यह बता दूं कि एक भी मच्छी नहीं मिला दोस्त मुझे ऐसा लगा कि आज पहले बा सिर्फ दो से तीन टोर निकला था वो भी एक एक पाव के आसपास का तो पूरे गाओं में वाले दुखी है बहुत दुखी है गाओं वाले नाइच मिला बहुत सब लोग दुखी है गाओं के लोग अब मैं क्या बताओ किसी कारण परस नहीं बना पाए वीडियो आगे का तो उसके लिए मापे चाहता हूं ठीक है दोस्तों कैसा लगा हमारे गाओं का आज का यह वीडियो बताईएगा